हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं समर और आप देख रहे हैं SAMAR COMPUTER KNOWLEDGE। दोस्तों आज का टॉपिक है ISA। तो मैं आज ISA के बारे में फुल डिस्कस करूंगा। ISA इंडस्ट्री स्टैंडर्ड आर्किटेक्चर, ये होता है ISA का फुल फॉर्म। तो ISA जो होता है वो होता है एक कंप्यूटर बस जो डेटा को स्थानांतरित करता है और ISA कंप्यूटर की मदरबोर्ड में रहता है। मतलब पुरानी जो कंप्यूटर होता था उसकी मदरबोर्ड में ISA slot रहता था। तो ISA slot का काम क्या था? ISA slot का काम था जो एक्सपेंशन कार्ड होता था उसे कनेक्ट करना, मतलब उस एक्सपेंशन कार्ड को ISA slot में लगाना पड़ता था। एक्सपेंशन कार्ड की कुछ एग्जांपल्स है जैसे कि sound card, video card, network card, modem card और भी बहुत कुछ। तो ये था ISA slot का काम। आप मैं बात करता हूँ ISA कब आया था। ISA आया था 1981 में और उसको मार्क डीन ने इन्वेंट किया था और इसे IBM द्वारा इंट्रोड्यूस्ड किया गया था। तो 1981 में पहला जो ISA आया था वो था 8 बिट का, लेकिन इसे विस्तारित करके 1984 में 16 बिट ISA को रिलीज किया था। अब मैं बात करने वाला हूँ ISA की कुछ फ़ायदे के बारे में। तो ISA की जो कॉस्ट था वो बहुत ही कम था और ये कंपेटेबिलिटी भी था और इसे पुरानी कंप्यूटर में बहुत ज़्यादा यूज करा जाता था, लेकिन मॉडर्न कंप्यूटर में ISA की जगह में PCI का यूज किया जाता है। अब मैं बात करता हूँ ISA की कुछ डिसएडवांटेज के बारे में। तो ISA की जो मेन डिसएडवांटेज है वो है डाटा ट्रांसफ़र रेट। मतलब ISA की जो डाटा ट्रांसफ़र करने की स्पीड है वो बहुत ही स्लो है, वो है 2 से 3 एमबीपीएस तक। तो ये था ISA का डिसएडवांटेज। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों आप PCI क्या है जानना चाहते हो तो एंड स्क्रीन पर लेफ्ट वाले वीडियो पर क्लिक करना, और PCI express क्या है जानना चाहते हो तो एंड स्क्रीन पर राइट वाले वीडियो पर क्लिक करना, और ऐसे ही कंप्यूटर नॉलेज बढ़ाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना।